कि कि हैं है अगलीबरी ते स्वागात आप सभी गें परफाटवाट्वीडिंग सर्विस में दोस्तों मार्केट बहुत क्रैश हो रहा है बहुत पैनिक हो रहा है मार्केट में जैसा कि आप देख रहे हैं की 200-300 जो point market drag down हो रहा है आज किल के डेट में तो आप अपना पैसा कहां पर लगाएं कहां पर invest करें अभी जैसा कि आप देख रहे हैं कि यह bank crisis हो रहे हैं तो कौन से sector में कौन से stock में आप invest करें long term के लिए ताकि आपका future secure हो सके आज की वीडियो पे यहीं हम जाने वाले हैं जोस्तों वीडियो को start किया जाए उसे पहले अगर आप हमारे चैनल को पहली बार देख रहे हैं तो make sure है आप अपढ़ हमारे चैनल को subscribe कर लें हमारे चैनल को ठीक है जोस्तों आज स्टॉक ये साबित हो सकता है हाँ मल्टि वैगर इसके लिए होगा जो इसमें 20 साल के लिए इनवस्ट करें ठीक है तो वह कौन सा स्टॉक है जोस्तों स्टॉक का नाम है है जोस्तों जैसे क्या आपको पता है है कौन सी कंपनी है अब क्या हो रहा है जोड़ा समझते हमने क्यों स्ट किया है है अब क्या है अब क्या है अब है जो भी प्रोडेक्ट है अब क्या होगा अब क्या होगा तो वोल्टास में आप खुद देखिए वोल्टास में मार्केट नीचे जा रहा था लेकिन वोल्टास उपर जा रहा था अभी है अब क्या होगा अब क्या होगा तो मार्केट कहां से कहां तक आ गया लेकिन है जादा कुछ प्रॉब्लम नहीं आई है यह जादा कुछ ड्रैगडाउन देखने को नहीं मिला है तो अभी हम चलते है इंटरेक्ट चार्ट पे और हम पूरा समझेंगे पूरा अनलाइस हैवल्स को आपको किस रेट पे लेना चाहिए और कितने टाइम के लेना चाहिए और हैवल्स ने 10 सालों में पिछले 10 सालों में कितना कंपांडिंग रिटर्न दिया है और कितना दे सकता है अगले 10-15 सालों में अब हम चलते हैं स्टॉक्स पे दोस्तों हमने खोल लिया है है लबस का चार्ट और अभी हमने खोल रखा है इसका weekly time frame देखिए weekly time frame में क्या हो रहा है इसमें हम समझते हैं ठीक है हम पहले 10 सालों का data लेते हैं 10 सालों के अंदर ये क्या क्या करते आ रहा है और कितने पशन्ट का return दिया है देखिए हम पहले काम करेंगे हम पहले 10 सालों का return गिनेंगे कि कितना return दिया है देखिए मेरे पास एक list मैंने create की है अगर हम calculate करें 2010 से तो देखिए 2010 से 55% के आसपास का return दिया था 2011 में इसने 26% के return दिया था 2012 में इसने दिया था 60-65% का return और 2013 में दिया था इसने 19% का return 2014 में दिया था इसने 70-75% का return 2015 में दिया था इसने 17% का return और 2016 में दिया इसने माइनस साथे 5% का return तो दीए 2019 में केवल इसने माइनस 5% return प्रोवाइड किया है शुरुवात के हमारे 8 साल में इसने अच्छा कासा हमें return कमा के दिया है अब हम थोड़ा technical समझखते हैं कि technical पर हमें ये क्यों अच्छा संकेत दे रहा है और हमें इसे क्यों ले के भूल जाना चाहिए देखिए अभी ये क्या कर रहा बैसिकली हैवल्स ये चला था ठीक है एक रेंज बनाया था फिर उपर चला ये रेजिस्टेंस था हमारा रेजिस्टेंस को सपोर्ट किया फिर इस ने ब्रेकडाउन किया था जैसा कि हमने आपको पहले जो پी आ होता हो बाद में क्या बन जाता है चाहिए प्रिबियू रजिस्टेंस होता बाद में करेंट सपोर्ट बन जाता है तो प्रिब्री का ये फिर हमारा ये क्या बन गया था ये रेंज ये हमारा बन गया था ठीक है फिर पियार टूटा फिर बाद में क्या बन गया ये CS बन गया पियार हमारा नाओ CS बन गया ठीक है थोड़ा समझेएगा जोस्तों वीडियो को लाइक करते रहेगा और जो भी नेमानों सुस्क्राइब करती लेगा हमारे चैनल को ठीक है अच्छा अब यहां से फिर एबल्स ने रेजिस्टेंस लिया था नीचे आया था फिर उपर गया फिर हमारा जो पी यार था वाद में क्या बन गया सीएस बन गया मेरे बात समझें आप फिर यहां से सीएस से बाउंस लेके यहां तक गया था लाइफ टाइम हाई लगाया था इसने फिर नीचे आया फिर अभी हमारा क्या किया है करेंट रेजिस्टेंस की तरह एक किया है तो हमें क्या करना है अब फड़ा सुनिए हमें हैवल्स को बाय कर लेना है फॉर दो लॉंग टर्म कितने सालों के लिए आठ से 10 सालों के लिए अब देखिए मैं इतना टां क्यों दे रहा हूं क्योंकि इतना टां किया आप यह उनके लिए जो वस लेके छोड़ देना चाहते हैं ठीक है अच्छा मैं अगर बात करूं कि माल लिए आपको 5 सालों में कुछ चाहिए तो 5 सालों भी आपको यह अच्छा का सा रिटर्न प्रोवाइड कर देगा ठीक है मैं बताओं कितना रिटर्न प्रोवाइड करने का प्रोब्याबिलिटी लग रहा है मेरो को इसमें तो देखिए अभी कैसे हमको इन्वेस्टिंग करने हैं थोड़ा समझते हैं अगर मानली जी आपको इसमे आपका आवरेज ठीक ठाक रिट पे आ जाएगा अब ऐसा नहीं आपको कि कल के रिट में और सौ क्वांटिटी ले लेना है ऐसा नहीं करना ठीक है अच्छा अब इसके बाद अब थोड़ा हम और टेकनिकल समझते हैं कि टेकनिकल में क्या हो रहा है देखिए पहली बात मार मार्केट गरने के बावजुद भी एक किस प्रकात की कैंडल बना रहा है मजबूती वाली कैंडल बना रहा है यह क्यूं बना रहा है दोस्तों आपको एक चीज़ पता होने चाहिए देखिए कि सारे स्टॉक डरूरी नहीं है कि मार्केट में पार्टिसिपेट करें यह क्य मार्केट गिरा लेकिन यह नहीं गिरा ठीक है तो अभी क्या है कि देखिए अभी हो सकता है कि थोड़ा बहुत मार्केट हलका फुलका जब और नीचे है थोड़ा बहुत आपको वहां पर मिल जाए बाइंग एंट्री तो आप 40 कॉंटिटी वैसे ले लीजेए गा तो मैं उससाब से आपको बोल रहा हूँ बता रहा हूँ ठीक है अचा तो अब वही है कि देखिए मैं आपको दिखा रहा हूँ कि मार्केट कहां से कहां अगया लेकिन है उन्हें एक रेंज बना लिया है अब यह रेंज में आपको पता दूँ यह टूटेगा ऊपर साइट यह कितना लेवल है यह हमारा लेवल है 640 का 640 के उपर जैसे का अंडल बंद हो जाएगी ने विकली दो आपको बदा दूमें यह साथ शो का लेवल दिखा देगा कितना साथ शो का चली यह तो छोटी बात है साथ शो का लेवल तो शॉट टर्म ट्रेडिंग वालों के लिए अगर हम बात करें इसके हेवी टागेट के लिए इसका लॉंग टर्म के टागेट कितना निकल के आता है देखिए इसका लॉंग टर्म के टागेट के अगर हम बात करें तो यह बिल्कुल अब यहां से कह लिए जो 600 है अगर हम टागेट नहीं पर लिख के चलें तो इसका ट एक विडियो बनाई ये भी नहीं हो जाएगा ठीक है अब इसमें टाइम लगएगा चा कितना आपको हुए लाइन रखना यह पांसो असी का पांसो अपर जब है क्या करना है buying on dip buying on dip देखो आपको आप खुश समझीए मैंने क्या मत हमने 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 क्या रूल पड़ा है जो PR होता है वाद में CS बन जाता है ठीक है तो PR हमारा था अब बाद में हर बाट यहांसे भाउंस लियाए कि नहीं लिया है जिनो एक बाउंस लिया और यह तीसरी भाउंस ले चुका है हाँ ज़रूरी भी निय SCP यह चला पिडित से यहां पर निचे आ सकता है आपको डराने के लिए लोगों को डराने के लिए भैभीत करने के लिए ठीक है दूस्तों वीडियो को लाइक करते लिए गार जो भी नुआ सोस्क्राइब करते लिए का मरेरे चैनल को आप लाइक करते हैं को बहुत अच्छा लगता है बहुत मॉल्टिवेशन दिए इस प्रकार की वीडियो सो और लाने के लिए ठीक है तो देखिए वही है कि मैंने किस प्रकार से आपको चीजे लेनी है किस प्रकार से क्वांटिटी में लेना है आपको मैंने बता दिया है क्या टागेट है ठीक है क्या अपको सब बता दिया है और अगर बात करें और इसका लंबा टागेट क्या हो सकता है तो ज यह आना है जोस्तों आपको देखो इसी प्रकार की companies में आपको invest करना है आपको रहना है ठीक है अब आपने देखा कि financial crisis हो रही है बैंकों की crisis हो रही है, आपने यस बैंक का case सुना, ठीक है, तो इससे हमें यह संज में आता है कि आप अपना पैसा उस quality stock में डालिए, जो quality stock आपको आने वाले समय में अच्छा खासा return दे सके, उसी में से हमारा hevels एक लौता stock है, ठीक है, जो hevels है बहुत niche player अपने field में, य हमारे consumer good electrical चीजों की अविशक्ता और पड़ेगी, ठीक है, ठीक है, ठीक है, बहुत बढ़िया stock है, आपको इसमें इनवेस्ट करना चाहिए, मैं आपको एक disclaimer दे दू, मेरे इसमें खुझ holding भी है, ठीक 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 ह करते हैं ट्रेनिंग की ठीक है तो दोस्तों तो तिल देन गुड़नाइट टेक केर जैन्द आप सब को